शास्त्री बाल विद्या मंदिर, कक्षा दस, विषय विज्ञान, लेसन पाँच, दैनिक जीवन में रसायन भाग छः। तो कल की क्लास में अपने पीएच स्केल के बारे में और पीएच का दैनिक जीवन में क्या महत्व होता है इसकी जानकारी प्राप्त कर चुके हैं कल की क्लास में अपन। आज अपन पढ़ेंगे कि दैनिक जीवन में कुछ उपयोगी जो कंपाउंड है उनको किस प्रकार से बनाया जाता है और उनके क्या गुण होते हैं और उसके क्या उपयोग होते हैं, ये सारी चीज़ें आज की क्लास में अपन पढ़ेंगे। तो सर्वप्रथम अपन बात करते हैं सोडियम क्लोराइड की। तो सोडियम क्लोराइड को अपन साधारण नमक भी कहते हैं, कॉमन सॉल्ट भी बोलते हैं, जो भोजन में इस्तेमाल किया जाता है। तो यह एक उदासीन लवण होता है जो प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार की अभिक्रिया से बनता है, इसलिए इसकी पीएच का मान कितना होता है, सात होता है। कल अपन ने पीएच की जानकारी प्राप्त की थी। हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता का ऋणात्मक लघुगुणक क्या कहलाता है, पीएच कहलाता है। अगर कोई विलयन है जिसकी पीएच का मान सात से कम है तो वो क्या होगा, अम्लीय प्रवृत्ति का होगा। जिसकी पीएच का मान सात से अधिक होता है वो क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। परंतु जिस विलयन की पीएच का मान सात होता है वो विलयन उदासीन होता है। तो नमक एक उदासीन लवण है। इसका जो प्रमुख स्रोत होता है कमर्शियली इसको समुद्र के खारे पानी से या खारे पानी की झीलों में जो पानी होता है उससे इसको प्राप्त किया जाता है। परंतु इस प्रकार के नमक में बहुत सारी अशुद्धियाँ होती है, ठीक है। तो इनको अशुद्धियों को दूर करने के लिए अपन इसको कहाँ ले जाते हैं, परिष्करणी में ले जाते हैं, यानी इसको अपन कहाँ ले जाते हैं, फैक्ट्रियों में ले जाते हैं। आम बोलचाल में बात करें तो इसके अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड की अशुद्धियाँ होती है, परंतु हमें केवल क्या चाहिए, सोडियम क्लोराइड चाहिए। तो अपन क्या करते हैं कि सोडियम क्लोराइड के संतृप्त विलयन को बड़ी-बड़ी टंकियों में भर देते हैं और फिर उसको हाइड्रोजन क्लोराइड गैस से या एच सी एल गैस से रिएक्ट करवाते हैं, जिससे अपने को शुद्ध नमक अवक्षेपित होकर प्राप्त हो जाता है। और इसको अपन क्या कर लेते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं, फिर इसके अंदर इसको आयोडाइज कर देते हैं, फिर इसका इस्तेमाल करते हैं। तो इस प्रकार से अपने नमक की प्राप्ति की जाती है, ठीक है ना, जिसका अपन रोज़ इस्तेमाल करते हैं। अब इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, तो सबसे पहले ये सफ़ेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है, ठीक है ना। ये छोटा-छोटा क्रिस्टल इसका पाया जाता है, अगर आपने देखा होगा तो रवेदार होता है, ये क्रिस्टलाइन फॉर्म के अंदर होता है, ठोस होता है। और इसका जो गलनांक होता है वो बहुत ज़्यादा उच्च होता है, यानी एक हज़ार इक्यासी केल्विन नमक का क्या होता है, गलनांक होता है। और ये जल में अत्यधिक विलयशील होता है। अपने को पता है कि नमक को जैसे ही अपन पानी में डालते हैं तुरंत घुल जाता है, और क्योंकि ये क्या है, आयनित यौगिक है। जैसे ही अपन इसको पानी में रिजॉल्व करेंगे तो Na प्लस और सी एल माइनस अलग-अलग हो जाएगा, ठीक है। अब अपन देखते हैं इसका उपयोग क्या है। तो नमक बहुत ही उपयोगी पदार्थ है, इसका जो अपन भोजन के रूप में इस्तेमाल करते हैं थोड़ी मात्रा में, और इसका इस्तेमाल अपन खाद्य परिरक्षण के रूप में भी कर सकते हैं।
इसके अलावा इसका हिमीकरण मिश्रण बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। हिमीकरण मिश्रण क्या होता है? नमक प्लस बर्फ़ बराबर हिमीकरण मिश्रण। यह बर्फ़ के गलने की जो दर होती है उसको क्या कर देता है? कम कर देता है, ठीक है। इसके अलावा इसका उपयोग sodium hydroxide, sodium carbonate, sodium bicarbonate और जो विरंजक चूर्ण होता है उसको बनाने में भी कच्चे माल के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी इनिशियल पदार्थ है, इससे बहुत सारी अन्य चीज़ें बनाई जा सकती है। अब अपन बात करते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड के बारे में। आपको बताया था ये प्रबल क्षार है जिसको कास्टिक सोडा भी कहते हैं। इसका सूत्र क्या होता है? इसका सूत्र होता है NaOH। तो अपन इसको कमर्शियल स्तर पर कैसे बनाते हैं, ठीक है ना, ये औद्योगिक स्तर पर किस प्रकार से बनाया जाता है। तो इसको बनाने के लिए सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन का क्या करते हैं अपन, अपघटन करते हैं, विद्युत अपघटन करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं। तो अपने को सोडियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होता है, क्लोरीन प्राप्त होती है और हाइड्रोजन गैस की प्राप्ति होती है, ठीक है ना। इसमें एनोड पर अपने को क्लोरीन गैस, कैथोड पर हाइड्रोजन प्राप्त होती है और कैथोड पर ही अपने को विलयन के रूप में कास्टिक सोडा प्राप्त होता है। और ये जो संपूर्ण अभिक्रिया है, इस कंप्लीट अभिक्रिया को अपन क्या बोलते हैं, क्लोर क्षार प्रक्रिया भी कहते हैं, ठीक है। तो कास्टिक सोडा है उसको इस प्रकार से अपन बनाते हैं कि अपन ये कह सकते हैं कि नमक के जलीय विलयन का विद्युत अपघटन करने पर अपने को सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्राप्ति होती है। अब इसके सोडियम हाइड्रोक्साइड है, कास्टिक सोडा है, इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, ठीक है, कैसा दिखता है। ये एक सफ़ेद रंग का चिकना ठोस पदार्थ है जिसका गलनांक कितना होता है, पाँच सौ इक्यानवे केल्विन होता है और ये पानी में जल्दी से घुल जाता है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, एक प्रबल क्षारीय पदार्थ है। जैसे ही ये पानी में घुलेगा तो अपने को पता है Na प्लस और ओ एच माइनस आयन ये मुक्त करेगा, क्योंकि क्या है, ये एक प्रबल क्षार है और ये विद्युत का क्या होता है, सुचालक होता है, ठीक है। और इसके क्रिस्टल क्या क्या कैसे होते हैं, प्रेस वैद्य होते हैं। यहाँ पे एक शब्द आया प्रेस वैद्य। प्रेस वैद्य का मतलब क्या होता है, प्रेस वैद्य का मतलब होता है कि जैसे ही ये वायु के संपर्क में आता है तो वायु में जो नमी होती है उसको अवशोषित करके पिघलने लग जाता है। इस, इस टर्म को बोलते हैं प्रेस वैद्य, गलने लग जाता है वायु के संपर्क में आने पर। इसके अलावा अगर अपन इसके यूजेज की बात करें, इसके उपयोगों की बात करते हैं, तो यह साबुन, कागज़, सिल्क उद्योग में और अन्य रसायनों के निर्माण में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा एल्यूमिनियम का जो एस्क है जिसको अपन बॉक्साइड कहते हैं, उसके धातुकर्म में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी बॉक्साइड से एल्यूमिनियम प्राप्त करना है तो अपने का, अपने को किसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल करने का करना पड़ेगा। इसके अलावा तेलों और वसाओं के निर्माण में भी कास्टिक सोडे का इस्तेमाल किया जाता है। और एक उपयोग है वो है प्रयोगशाला में अभिक्रमक के रूप में। यदि हमें कोई उपयोग याद नहीं है तो अपन दो उपयोग लिख सकते हैं, विभिन्न उद्योगों में और प्रयोगशाला में रीएजेंट के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है, अपन ऐसा उपयोग लिख सकते हैं, ठीक है ना। ये अपने को कब लिखना है, जब अपने को मूल उपयोग याद नहीं हो, ठीक है।
अब अपन नेक्स्ट जो अपना यौगिक है वो है ब्लीचिंग पाउडर, जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर, जिसका सूत्र होता है C A O C L two. ये कैसे प्राप्त होता है? ये प्राप्त होता है शुष्क बुझे हुए चूने पर जब अपन क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं तो अपने को क्या प्राप्त होता है? विरंजक चूर्ण की प्राप्ति होती है, ठीक है ना। अपने को क्या प्राप्त होता है? ब्लीचिंग पाउडर प्राप्त होता है। विरंजक चूर्ण का केमिकल नाम क्या होता है? Calcium oxychloride. विरंजक चूर्ण को अपन क्या बोलेंगे केमिकली? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। इसका सूत्र होता है C A O C L two. ये कैसे प्राप्त होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया करवाते हैं क्लोरीन से, तो अपने को विरंजक चूर्ण की प्राप्ति होती है, ठीक है। तो शुष्क बुझे हुए चूना भी अपन इसको बोल सकते हैं। अब अपन बात करते हैं कि इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है। तो ये पीली तीखी गंध वाला एक ठोस पदार्थ होता है। ये ठंडे जल में विलेशील होता है। अगर आप इसको वायु में खुला छोड़ दोगे तो ये क्या करेगा? क्लोरीन गैस मुक्त करेगा। कौन? विरंजक चूर्ण। इसके अलावा तनु अम्लों से भी ये रिएक्ट करके भी किसको प्रदान करता है, किसको मुक्त करता है? क्लोरीन को मुक्त करता है, ठीक है ना। इसकी एक प्रॉपर्टी होती है डीकलराइजिंग की, यानी ये रंग को उड़ा देने का काम करता है। विरंजक, विरंजक का मतलब होता है कलर को उड़ाने वाला, ठीक है ना। तो इसका नाम भी इसी प्रकार से पड़ा हुआ है, ब्लीचिंग पाउडर भी इसको अपन बोलते हैं। तो ये ऐसा क्यों करता है? तो जब विरंजक चूर्ण से जो क्लोरीन मुक्त होती है, ठीक है, वो जल से संयोग करके नवजात ऑक्सीजन बनाती है, नवजात परमाणविक ऑक्सीजन, ऑक्सीजन बनाती है। ये बहुत क्या होती है? रिएक्टिव होती है, ठीक है ना, बहुत ही क्रियाशील होती है। तो ये कलर को उड़ा देने का काम करती है। अगर कोई रंगीन पदार्थ है तो उसको ये क्या कर देगी? रंगहीन कर देगी। इसलिए इसका उपयोग वस्त्रों पर लगे हुए दाग धब्बों को हटाने में किया जाता है, ठीक है। इसका उपयोग वस्त्र उद्योग में विरंजक के रूप में किया जाता है, मुख्य रूप से सूती वस्त्र उद्योग में। इसके अलावा पेपर पल्प को रंगहीन करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कागज़ उद्योग में इसका इस्तेमाल करते हैं। और पेयजल को रोगाणु और जीवाणु रहित करने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। परीक्षा में प्रश्न पूछ लेते हैं। वैसे तो जल को शुद्ध करने के बहुत सारे तरीके हैं, परंतु इस लेसन के अनुसार अपन क्या करते हैं कि जल के शुद्धिकरण में या जल को रोगाणु और जीवाणु रहित करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसका उपयोग विभिन्न रसायन उद्योगों में ऑक्सीकारक के रूप में किया जाता है, क्योंकि ये क्या है, प्रबल ऑक्सीकारक पदार्थ होता है। और अपन जो कॉमन उपयोग है वो लिख सकते हैं, प्रयोगशाला में अभिक्रमक के रूप में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। तो ये अपने किसके उपयोग थे? विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर के उपयोग थे। अब अपन देखते हैं बेकिंग सोडा क्या होता है। बेकिंग सोडे को अपन खाने का सोडा भी कहते हैं, जो अपने रसोई घर में मिलता है सामान्य रूप से। और केमिकल ये क्या है? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है। इसका एक नाम और होता है सोडियम बाइकार्बोनेट भी इसको आप कह सकते हो।
इसका सूत्र होता है N A H C O three. ये सभी फॉर्मूले अपने को याद रखने हैं। परीक्षा में केवल फार्मूला पूछ सकते हैं, फार्मूला देकर, सूत्र देकर यौगिक का नाम पूछ सकते हैं, सामान्य नाम पूछ सकते हैं, तो अपने को सारे नाम प्राप्त याद होने चाहिए, ठीक है। तो बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडे को क्या बोलते हैं? खाने का सोडा भी कहते हैं। केमिकल नाम क्या है इसका? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट। इससे खाद्य पदार्थ में मिलाने पर ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस को क्या करता है? उत्सर्जित करता है, ठीक है। तो जिससे जितने भी पदार्थ है जिसको बनाने में अगर बेकिंग सोडे का इस्तेमाल किया गया है तो उसमें छोटे-छोटे बबल्स बन जाते हैं, इससे खाद्य पदार्थ मुलायम और स्पंजी हो जाता है। केक इत्यादि जो होते हैं, बेकरी के जो जितने भी प्रोडक्ट है, तो उसको बनाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? बेकिंग सोडे का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और इसका जो मूल पदार्थ है, कच्चा माल जिसको अपन बोल सकते हैं, वो है NaCl, यानी अपन NaCl या सोडियम क्लोराइड से अपन क्या प्राप्त करते हैं? बेकिंग सोडे को प्राप्त करते हैं। तो उसको बनाने की दो विधियां हैं। पहली विधि में अपन क्या करते हैं? नमक, जल, कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया। नमक, जल, कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जिससे अपने को मुख्य उत्पाद के रूप में क्या प्राप्त होता है? बेकिंग सोडा प्राप्त होता है। इसके अलावा एक सह उत्पाद और होता है अमोनियम क्लोराइड, जिसका सूत्र होता है N H four C L, ठीक है। इसके अलावा एक विधि और है जिसमें अपन क्या करते हैं? सोडियम कार्बोनेट यानी निर्जल सोडा N A two C O three, उसके जलीय विलयन की क्रिया जब किससे करवाते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड से कराते हैं, तो भी अपने को क्या प्राप्त होता है? बेकिंग सोडे की प्राप्ति होती है, ठीक है। तो इसको बनाने की मुख्य विधि क्या है? N A C L plus H two O plus C O two plus N H three is equal to N A H C O three plus N H four C L. यहाँ पर मुख्य उत्पाद क्या है? बेकिंग सोडा है। बेकिंग सोडे का सूत्र एक बार फिर बता देता हूँ, N A H C O three होता है। और अमोनियम क्लोराइड यहाँ पर क्या है? सह उत्पाद है। अब अपन बात करते हैं कि इसके गुण क्या होते हैं। अगर अपन देखते हैं कि इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, तो अपने को पता है कि यह सफ़ेद रंग का श्वेत क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है जो पानी में अल्प विलेय होता है, और इसका जो विलयन होता है कैसा होता है? क्षारीय होता है। इसका एक उपयोग अपन ने पहले किया था, कल आपको बताया था कि अगर लाल चींटी का डंक या मधुमक्खी का डंक त्वचा पर लग जाए तो वहाँ पे दर्द और सूजन उत्पन्न हो जाती है, तो वहाँ पर बेकिंग सोडे के विलयन का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये कौन सी प्रवृत्ति का होता है? क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल एंटासिड में भी किया जाता है, ये भी आपको उपयोगों में बताया जाएगा। तो इसको गर्म करने पर सी ओ टू निकलती है, आप समीकरण देख सकते हो, two N A H C O three is equal to N A two C O three plus H two O plus C O two. तो सी ओ टू और जलवाष्प निकलने की वजह से जिन पदार्थों में बेकिंग सोडे को डाला जाता है वो मुलायम होते हैं, स्पंजी होते हैं, ठीक है, और उसके अंदर बहुत छोटे-छोटे छिद्र बने हुए होते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस उन छिद्रों में से बाहर निकलती है। अब इसका उपयोग अपन देखते हैं तो सबसे पहले इसका उपयोग किया जाता है बेकिंग पाउडर बनाने में। अब बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर कई व्यक्ति इसको एक ही समझते हैं, ये एक ही नहीं है, थोड़ा अंतर है।
बेकिंग पाउडर बनाने के लिए अपन बेकिंग सोडे के अंदर टार्टरिक एसिड मिलाते हैं। तो अपन ये कह सकते हैं कि baking soda plus tartaric acid बराबर बेकिंग पाउडर, जिसका उपयोग बेकरी उद्योग में बहुतायत में किया जाता है। इसके अलावा जितने भी कार्बोनेटेड ड्रिंक होते हैं, शीतल पेय पदार्थ होते हैं, ठीक है ना, थम्सअप, पेप्सी इत्यादि, तो उसके अंदर जो बबल्स निकलते हैं, ठीक है ना, तो उसकी वजह क्या है, क्योंकि उसको बनाने में सोडे का इस्तेमाल किया जाता है। सोडा वाटर और सोडा युक्त जो जितने भी कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स होते हैं, जिसको पीने से झंझनाहट उत्पन्न होती है मुँह में, तो उसको बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी आपको बताया ये एंटीसीड के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। प्रति अम्ल, जो पेट की अम्लता होती है उसको दूर करने में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। जैसे इनो का इस्तेमाल करते हैं पेट की अम्लता को दूर करने के लिए, हाइपर एसिडिटी को दूर करने के लिए, तो उसी प्रकार से बेकिंग सोडे का इस्तेमाल भी हाइपर एसिडिटी को दूर करने के लिए एंटासिड या प्रति अम्ल के रूप में इसका उपयोग किया जा सकता है। इसके अलावा ये मंद पूतिरोधी या माइल्ड एंटीसेप्टिक के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी इसके घोल को अगर हल्की फुल्की कोई चोट लग गई है और डिटॉल इत्यादि हमारे पास में नहीं है, तो अपन थोड़ी सी मात्रा में बेकिंग सोडे का घोल बनाकर उस घाव पर लगा सकते हैं, ठीक है। और इसका उपयोग आग बुझाने का जो यंत्र होता है उसके अंदर भी इसका उपयोग किया जाता है। उसको बोलते हैं सोडा अम्ल अग्निशामक यंत्र। तो सोडे, सोडा जब एसिड से अभिक्रिया करता है तो बहुत तेज़ी से सी ओ टू गैस निकालता है, जो आग को बुझाने में उपयोग में ली जाती है, ठीक है। इसके अलावा कीट पतंगे अगर काट ले, डंक मार दे, तो उसको भी ठीक करने के लिए इसके विलयन का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा प्रयोगशाला में इसका इस्तेमाल भी अभिक्रमक के रूप में किया जाता है, ठीक है। अब अपन देखते हैं कि नेक्स्ट जो यौगिक है वो है धावन सोडा। धावन सोडे को धोने का सोडा या वॉशिंग सोडा भी कहते हैं। इसका सूत्र होता है N A two C O three dot ten S two O, ठीक है। इसका सूत्र क्या है, N A two C O three dot ten S two O. तो इसके साथ में दस क्रिस्टलीय जल के अणु जुड़े हैं। क्रिस्टलीय जल का एक स्वतंत्र टॉपिक है जो मैं आपको समझा दूंगा। अब बात करते हैं ये बनता कैसे है, तो इसको केमिकली क्या बोलते हैं, सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, ठीक है ना। सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, क्योंकि इसके साथ में कितने दस जल के अणु क्रिस्टलीय जल के रूप में विद्यमान है। इसको औद्योगिक स्तर पर साल्वे विधि के द्वारा बनाया जाता है। और एक अन्य विधि में अपन क्या करते हैं, बेकिंग सोडे को गर्म करते हैं। बेकिंग सोडे को गर्म करने पर अपने को निर्जल सोडा या सोडा ऐश प्राप्त होता है, जिसका सूत्र होता है N A two C O three, जिसको सोडियम कार्बोनेट भी कह सकते हो। अब सोडियम कार्बोनेट का जो रिएक्शन है अपन वापस किससे कराते हैं, जल से कराते हैं। यानी निर्जल सोडे की अभिक्रिया जल से कराने पर अपने को क्या प्राप्त होता है, धावन सोडा या वॉशिंग सोडा प्राप्त होता है, जिसका सूत्र होता है N A two C O three dot ten ten H two O. आप देख सकते हो दस जल के जो अणु है वो क्रिस्टलीय जल के रूप में उसके अंदर विद्यमान होते हैं। ठीक है, तो इसकी समीकरण दो स्टेप में, अगर अपने को दूसरी समी पहली समीकरण याद नहीं है तो अपन डायरेक्ट दूसरी समीकरण भी लिख सकते हैं। N A two C O three यह है सोडियम कार्बोनेट या इसको निर्जल सोडा या सोडा ऐश भी कहते हैं। ठीक है, तो इसकी क्रिया अपन किससे कराते हैं, जल से कराते हैं, तो अपने को क्या प्राप्त होता है, धावन सोडा प्राप्त होता है। अब अपन प्रॉपर्टी देखते हैं कि धावन सोडे के अंदर कौन कौन सी प्रॉपर्टी पाई जाती है। तो यह सफ़ेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है और ये जल में विलयशील होता है और इसका जलीय विलयन कैसी प्रवृत्ति का होता है, क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। अब अपन बात करते हैं, अगर अपन इसको गर्म करेंगे, किसको, धावन सोडे को, तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन से अगर तापमान अधिक है तो क्रिस्टलीय जल क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा और अपने को क्या प्राप्त होगा, सोडा ऐश या निर्जल सोडा प्राप्त हो जाएगा। अब अपन बात करते हैं कि इसका उपयोग कहाँ होता है। तो इसके उपयोग में अपन देखते हैं कि इसका उपयोग धुलाई और सफाई में होता है, साबुन अपमार्जक बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, इसका उपयोग कास्टिक सोडे को बनाने में, बेकिंग पाउडर बनाने में, कांच बनाने में और सोडियम यौगिक बनाने में किया जाता है। बोरेक्स जैसे साबुन बनाने में इसका इस्तेमाल करते हैं। बोरेक्स जैसे सोडियम यौगिक विभिन्न रसायन उद्योगों में इसका इस्तेमाल किया जाता है और कागज़, पेंट और वस्त्र उद्योग में आप इसका उपयोग कर सकते हो। इसके अलावा ये कॉमन है कि प्रयोगशाला में अभिक्रमक के रूप में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, तो तीन कॉमन है इसके उपयोग, कागज़, वस्त्र और पेंट उद्योग में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट जो यौगिक है उसको अपन बोलते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, शॉर्टकट में इसको अपन बोलते हैं पी ओ पी। ठीक है, जिसका सूत्र होता है C A S O four dot half S two O. तो ये है क्या, तो ये है कैल्शियम सल्फेट का अर्ध हाइड्रेट है। अर्ध हाइड्रेट का मतलब है कि इसके अंदर आधा जल का अणु विद्यमान होता है। अब इसका जो नाम है प्लास्टर ऑफ पेरिस क्यों पड़ा, वैसे तो इसको क्या बोलते हैं, कैल्शियम सल्फेट का अर्ध हाइड्रेट बोलते हैं, परंतु प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलने की वजह यह है कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में सर्वप्रथम जिप्सम को गर्म करके इसको प्राप्त किया गया था, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलते हैं, या इसको बोलते हैं शॉर्ट के, के अंदर पीओपी। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, पीओपी कहते हैं। इसके अलावा इसको कैसे बनाते हैं, तो जिप्सम को अपन क्या करते हैं, तीन सौ तिरानवे केल्विन पर जब अपन गर्म करते हैं तो इसके अंदर जो क्रिस्टलीय जल विद्यमान है वो वाष्पीकृत होकर निकल जाता है और अपने को क्या, किसकी प्राप्ति होती है, पीओपी की प्राप्ति होती है, जिसका सूत्र होता है C A S O four dot half S two O. ठीक है, यदि अगर इसको और ज़्यादा गर्म किया जाए तो इसके अंदर संपूर्ण क्रिस्टलीय जल है वो क्या हो जाएगा, वाष्पीकृत होकर निकल जाएगा। जो पीछे अपने को पदार्थ प्राप्त होगा जिसको अपन मृत तापित प्लास्टर कहते हैं, जिसका सामान्यतः कोई उपयोग नहीं होता है, ठीक है। इसकी अगर फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो यह एक सफ़ेद ठोस चिकना पदार्थ है, जिसमें अगर अपन पानी मिलाते हैं तो 15 से 20 मिनट में जमकर कठोर हो जाता है, ठोस रूप ले लेता है, यानी ये पुनः जमकर या पानी से पुनः क्रिया करके जिप्सम में बदल जाता है, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? इसका उपयोग चिकित्सकों के द्वारा टूटी हुई हड्डियों को स्थिर रखने में किया जाता है। जो हड्डी को स्थिर रखने के लिए जो प्लास्टर लगाया जाता है तो उसके ऊपर पीओपी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भवनों की दीवारों को सुंदर और चिकना बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। दंत चिकित्सा में इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो दांतों के जो संचे होते हैं, मोल्ड होते हैं, उसको बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। खिलौने, मूर्तियाँ और सजावटी सामान को बनाने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। सिंक सैनिटरी वेयर के सांचे बनाने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और अग्नि सह आवरण के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। और एक अन्य उपयोग में अपन इसका उपयोग बता सकते हैं कि इसका उपयोग नॉन डस्ट चौक बनाने में भी किया जाता है, ठीक है। तो ये इसके प्रमुख उपयोग थे। और नेक्स्ट क्लास में अपन शोधक अभिकर्मकों के बारे में बात करेंगे, यानी साबुन और अपमार्जक के बारे में बात करेंगे और साबुन और अपमार्जक कैसे काम करते हैं, शोधन का काम किस प्रकार से करते हैं, ये अपन नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, ठीक है। तो आज अपन ने किसके बारे में पढ़ा? हमने सोडियम क्लोराइड के बारे में, सोडियम हाइड्रोक्साइड के बारे में, विरंजक चूर्ण के बारे में, बेकिंग सोडे के बारे में और धावन सोडे के बारे में, और अपन ने पढ़ा पीओपी के बारे में। तो ये वो पदार्थ हैं जो हमारे दैनिक जीवन में बहुत उपयोगी हैं। तो इनको अपने को अच्छी तरह से, एक तो इसको बनाने की समीकरण और इसके रासायनिक नाम, सामान्य नाम और इनके गुण और इसके उपयोग मेरे को याद होने चाहिए। आज की क्लास में इतना ही। Thank you.